हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे विंटर के एक और बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग प्लांट वर्बीना के बारे में। दोस्तों, वर्बीना के प्लांट को सितंबर अक्टूबर में बीज के माध्यम से ग्रो किया जाता है। दोस्तों, नवंबर के महीने में वर्बीना के प्लांट नर्सरी में कई रंगों में उपलब्ध होते हैं। दोस्तों, वर्बीना के फूल बहुत छोटे होते हैं मगर गुच्छों में खिलते हैं, जो देखने में बहुत ही आकर्षक लगते हैं। दोस्तों, वर्बीना के प्लांट को हैंगिंग बास्केट में लगाने पर ये बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इसके पॉट साइज़ की। दोस्तों, वर्बीना के प्लांट को बहुत बड़े पॉट की आवश्यकता नहीं होती है। इसको आप आठ इंच के पॉट में बड़ी ही आसानी से लगा सकते हैं। और अगर आप इसको हैंगिंग बास्केट में लगाते हैं तो ये देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। दोस्तों, वर्बीना के प्लांट को लगाने के लिए आप ऐसे पॉट का प्रयोग करें जिसकी गहराई कम हो और चौड़ाई ज़्यादा हो। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके पॉटिंग मिक्स की। दोस्तों, वर्बीना के प्लांट को लगाने के लिए वेल ड्रेन मिट्टी की आवश्यकता होती है। दोस्तों, वेल ड्रेन पॉटिंग मिक्स बनाने के लिए हमें 40 प्रतिशत मिट्टी, 40 प्रतिशत कंपोस्ट और 20 प्रतिशत रिवर सैंड का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों, साथ में एक मुट्ठी नीम खली का प्रयोग अवश्य करें। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके सनलाइट की। दोस्तों, वर्बीना का पौधा ऐसा पौधा है जिसको फुल सनलाइट की ज़रूरत होती है, इसलिए आप अपने गार्डन में इसको ऐसी जगह पर रखें जहां इसको कम से कम छः से आठ घंटे की डायरेक्ट सनलाइट ज़रूर मिले। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके fertilizer की। दोस्तों, वर्बीना के प्लांट को आप ऑर्गेनिक और केमिकल दोनों प्रकार के fertilizer दे सकते हैं। दोस्तों, वर्बीना का पौधा बहुत हैवी फ्लावरिंग प्लांट है, इसलिए आप इसको हर 10 दिन के अंतराल पर सरसों खली का लिक्विड fertilizer अवश्य दें। दोस्तों, अगर आप केमिकल fertilizer का प्रयोग करना चाहते हैं तो हर पंद्रह दिन के अंतराल पर गमले की साइज़ के अनुसार, अगर आपका गमला आठ इंच का है तो आठ दाने डीएपी के और आधा चम्मच म्यूरेट ऑफ़ पोटास का प्रयोग हर पंद्रह दिन के अंतराल पर करें। दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी वाटरिंग की। दोस्तों, verbina के प्लांट में आप तभी वाटरिंग करें जब इसकी टॉप लेयर ड्राई हो जाए। दोस्तों, पेस्ट और डिज़ीज़ की बात करें तो इस पौधे में फंगस की समस्या सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। दोस्तों, किसी भी तरह के फंगस से बचाव के लिए हमें हर 10 से 15 दिनों के अंतराल पर किसी भी अच्छे फंगिसाइड का प्रयोग स्प्रे के रूप में भी करना चाहिए और इसकी मिट्टी में भी डालना चाहिए। दोस्तों, वैसे तो इस verbina के प्लांट में किसी भी तरह के कीट का अटैक लगभग ना के बराबर होता है, तब भी हमें एहतियात के तौर पर हर पंद्रह दिन के अंतराल पर किसी भी अच्छे कीटनाशक या नीम ऑयल का प्रयोग अवश्य कर लेना चाहिए। और दोस्तों, अंत में समय समय पर इसके स्पेंट फ्लावर की डेड हेडिंग हमें ज़रूर कर लेनी चाहिए। दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो कृपया मेरे चैनल को
लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। Thank you. Happy gardening.